आपने ग्लोसरी जोए श्पेर एडले लेट रिमेन अथा लीव अंटच श्पेर छूडी देव बक्स देव तजी देव कहनु बता वड़ थासे ब्रांच ओफ ट्री जार्णी दा परची न सब्सक्राइब सेल्टर सेल्टर एडले प्रोटेक्शन आस्रे आपो आस्रे आपो बची कोट कोट एले ले लाइट बेड नानो पलंग अथो खाट लो एक्स एले तूल अफ तूल अफ जोबिंग कुहाडी फेमिलियर एले ले ले नौन परिचित जानितु ग्लोरी एले रिनोन अनोर अपरू अनिकिलती हू फ्ट्रा नौन अबता से टूक और चौप रिट बलॉस वार्र एतु छिरू फर्बियर टो किप बनसे इंचिक तू पताना जाथनेच काभु मारापी स्व्यम लगॉ थय थय एले प्रोस्टिव प्रोनौन फर तो अफ और रले उट आरू अथ ओ प्रोटारू आइडेलेटले एलेजेडवे लेजी अन ओक्यूपाइट आड़सू अथो नोरो ग्यूशिंग नुम्मटब थासे और फ्लोविंग उबरातू फोर्गिव नुमटब थासे टू पाड़ोन एलेफ माफ करू हावे विल्याजी मेत्रों त्यार बच्छीन आपने एक्सिसेस्ट चोए है टेस्ट बुक पेज नुममर 31 31, exercise C21, put tick mark right or wrong, this oak is wider than its height, आ ओक नुचे वरूट छे, ते ना करता ते नी उचाय विदारा छे, रोम, second छे, the trees is known only in the poet's village, आ जे व्रुक्स छे, ए लेकक ना गाम ना माच परिचित छे, जानितु छे, रोम, the woodcutter did not listen to the poet's appeal, लाकण हारो छे, ए लेकक नी लेली समबर्दन थी, रोम, the roots of the oak tree have gone deep into the soil, oak ना व्रुक्स ना मुडियाओ, खुब उंडान सुधी जमीनवा गयाला छे, the woodcutter was invented to cut oak tree, लाकण हारा है, आम्मंत्र ना पिलू, oak tree ने कापा माटेनू, no wrong छे, ट्यार पच्छी नीचे, विची exercise जोए, exercise C2-2, arrange the sentence in a proper sequence according to the poem, कावे मुझब आप्रे बाक्या पेले चे करम माग उठा मना छे, पेल आप्रे बाक्या बाक्या बाचे ले, the tree is very high, it was very famous tree, it was planted by his grandfather, the poet passed his life in the company of the tree, it is well known in surrounding area, the poet wished to sit under the shed of big oak, पेलु बाक्या आप्या पेलु आप्रे मुझब आप्रे, the tree is very high, या number four लखो, it was very famous tree, या number two लखो, निचे, इट वस प्लांटेट बाई इस ग्राणफादर, ते तेना दादा द्वारा वाव्ला मावियोतू, इना नबर बन लखो Next, the poet passed his life in the company of the tree, तेना नबर शिक्स लखो के कविल चे पतानु जीवन जहड़ना साथे बितावाई चे पच्छिनू, it is very well known in surrounding area, आजोजोन फरता area, विस्तार मा एक खुप प्रचलीच जहाड़ चे, रुक्स चे, नबर बत्री आपो The poet wished to sit under the shade of big oak, लेका के कयू, ये उना रुक्स नीचे खुप, छाया मा सांच मा बेश्ता होतो, तेना नबर फाई आपो होये, इद्याजमीतोर त्यार पच्छी नी एक इसे साइस चे, completely stable, येमा आपर त्राण कोलाम आपेला चे, description, line, अने paraphrase पिल उदर्ण, आपने पाठिविसिक मा आप्पी दूदू दूलू चे, don't appeal to the woodcutter, लकड हारा हारे, निसके, कठ्यार हारे तामें दलिलना करो लाइन, आ लाइन कौन बोले चे, would man spare that tree, woodman लकड हारो आज़ाड ने ए भुरुक्स ने बचावाँ आते ते, परपेस, पेराफेरेस सुचे, don't cut the tree and leave it, आ भुरुक्स ने नही कापो अने इमनें रेवादू, बीचे मा डिस्क्रिप्सन ना थे, एपापर बनावाँ पर से लाइन ए पीछे, थाई, एक, सेल, हाम, इत, नौट, तारी कौहडी आ भुरुक्स ने नुक्षान ना पोचाड, अवे, poet appeal to the woodman, poet ले कभी दलील करे चे, निसके, कठिया रासा ते, रेजवाद करे चे, के तू, आ भुरुक्स ने हानी ना पोचाड, पर फेरफेरेस्पेस पर्ष्ण नोच्छान पोचाड, आ कुहार, रेजे तेने नुक्षान ना पोचाड, आ कुहाड रेज नोच्छान, description of the tree, that all familiar tree, that all familiar tree, it was famous tree, आख राचले प्रुक्स ने जाड चे, description of the tree's height, now pressingはいच चाड, it is very tall, answer this question in one प्रस्ट ना जो आपड़ चुए एक बी बाक्य मा पेला चे आपड़ चुए answer this question, following question, पेलो question चुए आपड़े okay, what does the poet appeal to the woodman, कभी गठ्याराने सी आजीजी गारे चे, अपिल एला आजीजी गारी the poet G.P. Morris, आपड़ेना लेकाख चे, G.P. Morris, ए जोज पोप Morris चे, पना आपड़े श्टुप मा लेको चे, G.P. Morris, क्यावेन उपर जापड़ो चे सरुआत्मा the poet G.P. Morris appeals to the woodman not to fail the tree, ए आजीजी गारे चे कठ्याराने, तुआ व्रुक्षने नतोर the poet always lord to the tree, was emotionally attached to the tree, ए पोते पोता ना लागनी एने व्रुक्सारे प्रेम लागनी शे, therefore he requests to woodman to spare the tree, जैसी थे कठ्याराने के छे, तुआ व्रुक्ष ने छोड़ी थे, काफ में next, तुआ बचे नो भुचो प्रस्णों शोगे आपने, what does the earth bound ties mean, ए नो मतलब सुन्दाए, earth bound ties mean, ए नो मतलब सुन्दाए every tree has roots and roots are deeply bound into the earth, धरेक रूख्ष ने मूड़ होहिचे, आट बड़ीटी है roots मूड़ और धरेक मूड़ीरा जमेन मा उंड़ा मिसुुदी गोहिचे, therefore earth bound ties means, the roots are the tree with which the tree are bound in oak in earth, ए नो मतलब सुन्दाए, के earth bound dice means पुरुथ्वी छे जमिन ने साथे माधी राखे छे, the roots of the tree मुढ ना जे जाड छे, which the tree is bound to the earth, छे, which the tree is bound to the earth. के जमिन छे, जाड ने जाड छे जमिन पुरुथ्वी साथे ते बन्दा है जुचे. Next, describe the tree in brief, रुख्ष ने विस्तापसी वनन्द करों. रुख्ष ने वनन्द करों के छे, question मा, the oak tree for which the poet appeals to the woodman, जा वो गुरुख्ष छे, ए कभी कथियाराने आजीची करे छे, not to cut, रुख्ष ने कापसी ने, वो सोन बाई इस फोर फादर, ए तेना पर्दाचा ज्वरा लगडावमा आवी छे. लगडाव भुख्ष चे ए खुब छुनुप जानिति वुख्ष चे, It was a popular tree, whose glory and fame was spread till long distance over land and sea. आप्रेतार समुत्रन इंदर अवरुक्स नी यस अने किर्थी प्रस्ने लिचे. Next, त्यापचन प्रस्ने चोए, which feelings of the poet for the awk tree appeal to you? Mark these priorities, केचे, कवीनी एक वरुक्स माटीनी कली लागनियो त्रमने सपर्सी जाएचे, त्रन मुख्य लागनियो पर निशान करो. एमा आप्रे टिक करचूं, 4, 3 and 1. The tree was planted by the poet's grandfather. आँ वरुक्स एना दादा द्वारा उगळमा आवेलू छे. The poet played with his sister under the tree. लेकक वोथानी बेहन चोडे आँ वरुक्स नी चे रमता आता. He experienced the tender love of mother under the tree. तेना अनुखो यो करे लोचे के आँ बुरुक्स नी चे बुरुक्स नी चायमा, बुरुक्स नी हदमा येने पतानों मातानों प्रेम मडेलो वाए येवुटना. एले, आँ 4, 3 and 1 आ त्राण वाक्के येवाचे जिये आ मुख्यो त्राण लाग्नियों नी निसान, मुख्यो त्राण लाग्नियों चोए. आवे, त्यार पच्छी नूँ विद्यात्यमेत्रों, आपने पच्छी नूँ प्वेस्च्चिन चोए. एले, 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 कर दो